हेलो दोस्तों, बिहार पुलिस कांस्टेबल की 2019 में 11,880 पदों पर वैकेंसी आई थी। रिटन एग्जाम जो लिया गया है 12 जनवरी 2020 एवं 8 मार्च 2020 को। रिटन एग्जाम का रिजल्ट आना बाकी है, तो रिजल्ट कब तक आएगा, Physical Test कब तक होगा, तो उसी से रिलेटेड न्यूज़ है। हिंदुस्तान पेपर का न्यूज़ है 27 अप्रैल 2020 आज की डेट का। चलिए न्यूज़ देख लेते हैं। तो यहाँ पर दिया हुआ है फांसी 12,000 सिपाहियों की बहाली, 11,880 पदों पर टोटल वैकेंसी आई थी। लॉकडाउन के कारण से रिजल्ट में देरी हो रहा है, तो यहाँ पर पूरा डिटेल्स है। बिहार पुलिस में सिपाहियों की बहाली कोरोना के फेर में फंस गया, कॉपियों की जांच पूरी नहीं हो पाई है। लॉकडाउन 3 मई से आगे नहीं बढ़ता है तो भी अगले माह शारीरिक परीक्षा शुरू कर पाना संभव नहीं लग रहा है। अगले माह यानी मई की बात हो रही है यहाँ पर, तो अगर लॉकडाउन खत्म होता है 3 मई को तो कॉपी चेक करने में अभी भी 1 से 1.5 महीने का समय लगेगा। इसके बाद रिजल्ट दिया जाएगा, रिजल्ट के 20 दिन का और समय दिया जाता है फिजिकल के लिए बीच में, तो इस कारण से मई में तो संभव नहीं है। अब आगे देख लेते हैं, चयन परिषद लॉकडाउन के खत्म होने के बाद ही रिजल्ट जारी करने और शारीरिक परीक्षा आयोजित कराने पर कोई निर्णय लेगा। सिपाही बहाली की लिखित परीक्षा में करीब 11 लाख अभ्यर्थी शामिल हुए थे। दो चरणों में हुई इस लिखित परीक्षा का परिणाम अभी नहीं जारी हुआ है। परिषद के मुताबिक लॉकडाउन के चलते कॉपियों की जांच बीच में ही रोकनी पड़ी। हालात सामान्य होने के बाद ही यह काम शुरू हो पाएगा, लिहाजा लिखित परीक्षा का परिणाम आने में भी वक्त लगेगा। केंद्रीय चयन परिषद द्वारा परीक्षा आयोजित की जा रही है। परिषद ने लिखित परीक्षा के बाद शारीरिक परीक्षा के लिए तैयारी शुरू कर दी थी। जब लिखित परीक्षा का लास्ट एग्जाम हुआ था 8 मार्च को, तो उसके बाद बोर्ड की ओर से फिजिकल के लिए भी तैयारी शुरू किया गया था। गर्दनी बाग स्थित स्टेडियम की बुकिंग 15 अप्रैल से की गई थी, पर लॉकडाउन के चलते उसे एक महीने के लिए बढ़ा दिया गया है। 15 मई से भी यह संभव नहीं लग रहा है। परिषद के मुताबिक लिखित परीक्षा का परिणाम आने के बाद सफल अभ्यर्थियों को शारीरिक परीक्षा में शामिल होने के लिए कम से कम 21 दिनों का वक्त दिया जाता है। ऐसे में मई में भी शारीरिक परीक्षा संभव नहीं लग रहा है। दोस्तों, यहाँ पर 15 अप्रैल से स्टेडियम की बुकिंग की गई थी, तो बिहार पुलिस कांस्टेबल की जो लास्ट एग्जाम हुई थी 8 मार्च को, और रिजल्ट जो है अप्रैल फर्स्ट वीक तक दे दिया जाता। तो 15 अप्रैल से जो स्टेडियम की बुकिंग की गई थी, बिहार पुलिस कांस्टेबल के अलावा भी कुछ और पोस्ट का एग्जाम लिया गया है, तो उसका पहले फिजिकल होता, उसमें कम स्टूडेंट है। इसके बाद आप लोगों का बिहार पुलिस कांस्टेबल का फिजिकल शुरू होता और यह एक महीने तक चलता है। इसमें जो रिजल्ट दिया जाएगा 60,000 अप्रॉक्स कैंडिडेट का 11,880 वैकेंसी है और वैकेंसी का 5 गुना शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा। तो 60,000 अप्रॉक्स कैंडिडेट का फिजिकल टेस्ट लेने में कम से कम एक महीने का समय लगेगा। अब यहाँ पर 3 मई को अगर लॉकडाउन खत्म हो जाता है, स्थिति सामान्य हो जाती है, तो आप लोगों का फिजिकल टेस्ट के लिए रिजल्ट आएगा, 1 से 1.5 महीने का समय लगेगा और 20 दिन का और समय दिया जाता है फिजिकल टेस्ट के लिए। तो अगला महीना जो है जून का है और जून में जो है वर्षा का समय रहता है, तो वर्षा में फिजिकल नहीं हो सकता, तो इस कारण से फिजिकल में देरी हो सकती है।
बिहार पुलिस कांस्टेबल के अलावा अगर आप मोबाइल स्क्वाड का फॉर्म भरे हैं तो फिजिकल का तैयारी जारी रखिएगा। लॉकडाउन जब खत्म होगा तो रिजल्ट दिया जाएगा और उसका Physical Test हो सकता है, क्योंकि उसमें स्टूडेंट कम है। साथ ही दोस्तों आप पढ़ाई भी करते रहिए, क्योंकि बिहार पुलिस कांस्टेबल की फिर से वैकेंसी आने वाली है और बिहार पुलिस होमगार्ड की 12000 पदों पर वैकेंसी आएगी। होमगार्ड में भी रिटन एग्जाम लिया जाएगा। होमगार्ड की वैकेंसी फरवरी में ही आना था, फरवरी में नहीं आ पाया तो यह वैकेंसी मार्च में आ जाता, लेकिन मार्च में लॉकडाउन हो गया तो इस कारण से वैकेंसी नहीं आ पाया है। जब लॉकडाउन खत्म होगा तो सबसे पहले होमगार्ड की 12000 पदों पर वैकेंसी आएगी और उसमें भी पहले रिटन एग्जाम लिया जाएगा, इसके बाद Physical Test होगा। और दूसरा जो वैकेंसी रहेगा बिहार पुलिस कांस्टेबल की, कांस्टेबल में भी दस हज़ार के अप्रॉक्स पद रहेगा और यह 2020 का वैकेंसी रहेगा। पढ़ाई भी करते रहिए। साथ ही आप शाम साढ़े छः बजे प्रत्येक दिन लाइव क्विज टेस्ट चलता है तो भाग ले सकते हैं, जिसमें साइंस जी के करंट अफेयर से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाते हैं जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो आप डेली क्विज टेस्ट में भाग ले सकते हैं।